नमस्कार मैं श्वीत और आप देख रहे हैं न्यूस फॉनिशन खबर मौसम की है जहां मौसम का ताज़ा अपडेट लेकर हम हाजर हूं के हैं राज़ानी पटना समय पूरे बिहार का मौसम बदला बदला नजर आ रहा है एक तरफ होली कागाज है तो वहीं दूसरी तरफ होली में रंग में भंग डालने को मौसम भी बेताब है मौसम बभाग की तरफ से मौसम को लेकर अलड़ जारी किया गया है बिहार के कुछ जगों पर बारिश को लेकर चेताबनी बताई गई है मौसम को लेकर क्या कुछ मौसम विभाग से जानकारी दी गई है चलिए हम सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से पताते हैं होली का खुमार लोगों पर चड़ने लगा है ऐसे में बिहार में मौसम एक बार फिर बदलने वाला है मौसम भाग के अनुसार पश्मी भीशोब के कारण बिहार के कई जिलों में 25 मार्श तक हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है आज यानि शनिवार की सुबब से राज़ानी पटना का मौसम का मिजास बदला हुआ है मौसम भाग के अनुसार शनिवार की राद पश्मी भीशोब हिमाले शेत्र में देखने को मिला है इसके कारण 24 और 25 मार्श को बिहार के उत्तर मधी और उत्तर पुर्व भागों में बारिश होने की संभाबना है 24 और 25 मार्श को पटना के आसपास के शेत्रों में बादल छाय रहने की संभाबना मौसम बिभाग ने जाहिर की है 23 मार्श से एक ताजा पश्मी भीशोब हिमाली ये शेत्र में देखने को मिलेगा इसका असर बिहार पर भी पढ़ सकता है इसमें 24 और 25 मार्श को बारिश की संभाबना एक बार फिर बन रही है 24 मार्श को सीता मड़ी सुपॉल अररिया किशन गंश पूर्णिया कटिहार के एक और दो स्थानों पर में गर्जन के साथ बारिश हो सकती है 25 मार्च को सीता मढ़ी, सुपॉल, अररिया, किशन गंच, पुर्णिया और कटिहार में भी बारिश की फुहारे जो हैं लोगों को भींगा सकती है पाश्मी भीशोप के प्रभाव से 24 मार्ट को जावतर शुत्रों में बादर चाय रहेंगे इस दोरान राज के कुछ जिलों में हलकी बारिश होने की संभावना है मौसम बिभाग अनुसार इसमें दिन के तापमान में गिराबट दर्च की जा सकती है वही रात के तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है इस दोरान तेज हवाएं चल सकती है एक तरफ लोग होली के रंग में चड़े हैं तो दूसरे तरफ मौसम का मिजाज भी बदलने वाला है ऐसे में बारिश कही रंग को हलका न करते मौसम बभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि बिहार के कई जगों पर बारिश हो सकती है होली के रंग को भंग करने के लिए ये बारिश बिहार के कुछ को जगों पर दिख सकती है एक तरफ जहां लोग होली के रंग बेरंगे हैं तो वहीं दूसरी तरफ मौसम का भी रंग लगतार बदलता हुआ नजर आ रहा है आपके जिले का मौसम का क्या हाल है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आज के लिए मौसम में इतना ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें निउस फॉनेशन